सो ट्रेडर कैसे हैं आप सभी? वीडियो को कंप्लीट देखना, काफ़ी कुछ चीज़ें आपको सीखने को मिल सकती है। मेरा फोकस यही रहता है कि आप सीखे, आगे बढ़े, टिप्स के चक्कर में ना पड़े। सो मेरा मेरा पूरा फोकस रहता है आपको सिखाने में, लॉजिक बताने में, और किस तरीके से मैंने प्रॉफिट एंड लॉस जो भी हुआ है वो सारे के सारे डिस्कस मैं करता हूँ। इसलिए वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा, कोई क्वेश्चन हो कमेंट करिएगा, एंड जो भी है टेलीग्राम को फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलते हैं वीडियो स्टार्ट करते हैं। हेलो ट्रेडर, कैसे हैं आप सभी? सो, अभी मैं लाइव trading करने वाला हूं और अभी देख सकते हैं फिन निफ्टी में हम trading करने वाले हैं। कुछ ऐसी बातें मैं आपको बताना चाहता हूं जो आपको पहले ही जाननी पड़ेगी, मतलब ट्रेड लेने से पहले आखिरकार मार्केट का ट्रेंड क्या है, मार्केट किस दिशा में जा रही है, वो आपको पता होना चाहिए। पंद्रह मिनट का चार्ट फ्रेम और पाँच मिनट का चार्ट फ्रेम खोलना ज़रूरी है, क्योंकि पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम में कोई कैंडल बनती है, कोई हमें कैंडल मिलती है पाँच मिनट के चार्ट फ्रेम में, ठीक है ना। तो ये दोनों चार्ट फ्रेम खोलना ज़रूरी है, तो इनको ज़रूर खोलेगा। अभी आ, मैं आपको एक दिखा देता हूँ ई एम ए, यहाँ पर आपको ई एम ए दिखेगी, फिफ्टी यानी पचास दिन की मूविंग एवरेज है। जो ये आ, मार्केट चल रही थी ना, देखो मूविंग एवरेज के टच करके नीचे आ रही थी बार बार, मतलब इससे ये सीधा होता था कि जो मार्केट का ट्रेंड है ना वो नीचे की तरफ, मतलब मतलब डाउन ट्रेंड में था नीचे की तरफ। लेकिन अभी आप देख सकते हो ई एम ए है, ई एम ए के ऊपर मार्केट चला गया और ई एम ए को रिटेस्ट करके ऊपर की तरफ ये अप ट्रेंड में हो चुका है। किसमें? अप ट्रेंड में हो चुका है। तो यहाँ पर हमें डाउन ट्रेंड का नहीं सोचना है, ओनली अप ट्रेंड का सोचना है। अगर हमें यहाँ पर मान के चलो, देखो यहाँ पर अगर ये ऊपर तो जा रही है मार्केट, अभी पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम है, लेकिन यहाँ पर पाँच मिनट के चार्ट फ्रेम में ये इस तरीके की यहाँ पर एक हरकत कर रही है, ठीक है ना। अभी मान के चलो ये ऊपर जाने के बाद देखो इस इस लेवल का रेसिस्टेंस ले रही है, इस लेवल का। अगर ये इस लेवल को ऊपर की तरफ ब्रेक कर देती है, जो जो कि ये वाला लेवल है, यहाँ पर ये ऊपर की तरफ ब्रेक कर इस तरीके से रिटेस्ट करके ऊपर निकलेगी, ठीक है ना। ऐसे निकलेगी, क्यों निकलेगी? क्योंकि ये अप ट्रेंड हो चुकी है, तो ये ऐसे ही चलेगी। अगर ये नीचे आती भी है तो चांसेस इसके ऊपर जाने के है ज़्यादा, नीचे आने के इतनी ज़्यादा चांसेस नहीं है। मान के चलो ये घूम फिर कर यहाँ पर आ गई नीचे यहाँ पर, तो इस लेवल को रिटेस्ट करके टच करके ये ऊपर जा सकती है, ठीक है ना। तो ये बात हमें ध्यान रखनी है। क्यों जा सकती है? क्योंकि यहाँ पर है कल की क्लोजिंग, और कल कल सॉरी कल नहीं, दो दिन पहले, और उस दिन मार्केट ने पॉजिटिव हमें क्लोजिंग दी है, तो पॉजिटिव मार्केट है भाई सब, क्योंकि उस दिन मार्केट यहाँ से टोटली अप ट्रेंड में था, तो यहाँ से मार्केट अप ट्रेंड हो चुका है और हमें एक सिग्नल और मिल रहा है कि ई एम ए के ऊपर आ चुका है मार्केट, तो यहाँ से भी हमें पता चल रहा है कि मार्केट क्या है, अप ट्रेंड में है। तो हमें डाउन ट्रेंड का थोड़ा कम सोचना है एंड अप ट्रेंड का ज़्यादा सोचना है। कोई बढ़िया सी ट्रेड मिले, जैसे कि यहाँ पर अगर ये घूम फिर कर नीचे की तरफ आती है, यहाँ पर हमें कोई कैंडल मिल जाए, कोई बुलिश कैंडल मिल जाए, तो हम यहाँ से बाय करने की कोशिश करेंगे। और शायद ये फोर पार्ट है पाँच के की trading का, तो बड़े ध्यान से अच्छे तरीके से देखना, क्योंकि मैं पूरी कोशिश करता हूँ आपको बताने की, लॉजिक सिखाने की कैसे मैं ट्रेड लेता हूँ। लाइव करने की कोई आवश्यकता ही नहीं है, और लाइव तो मैं बोलता हूँ आप करो ही मत ना, मतलब कि लाइव में दिक्कत ये होती है कि लाइव में आप मेरे हिसाब से सीख नहीं पाते। देखो मेरे हिसाब से क्यों, क्योंकि लाइव में आपका जो भी है फोकस रहता है ओनली ट्रेड करने पर कि जल्दी से जल्दी मुझे ट्रेड मिल जाए, लेकिन मैं ऐसा नहीं करता हूँ, मैं सिर्फ आपको सिखाने पर फोकस करता हूँ। एंड लाइव में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, इस कारण से भी मैं लाइव नहीं आता हूँ। कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको पूरा यहीं पर सिखा दूंगा। तो अभी यहाँ पर मैंने ये मोबाइल फ़ोन ओपन कर लेता हूँ ताकि ट्रेड जल्दी से बने और मैं आपको दिखा सकूँ, क्योंकि स्कैल्पिंग हो जाएगी तो अच्छी बात है, लेकिन बढ़िया सी कंफर्मेशन मिलेगी ना मुझे तभी मैं लूँगा, ऐसे नहीं लूँगा जैसे कि ये मार्केट अभी ऊपर की तरफ जा रही है, अब ऊपर की जा रही है तो मैं यहाँ से नहीं ले सकता, बिल्कुल नहीं ले सकता। बेशक मार्केट आज पॉजिटिव भी है, देखो आज मार्केट पॉजिटिव भी रहने के चांसेस है, और यहाँ से हमें दिख भी रहा है कि मार्केट एक अप ट्रेंड में भी है, ना कि डाउन ट्रेंड में, है ना। पॉजिटिव भी है मार्केट, मार्केट अप ट्रेंड में भी है, मार्केट ईएमए के ऊपर भी है, है ना। काफ़ी ज़्यादा पॉइंट मिल गए, और मैं ओआई भी देख रहा हूँ, है ना, ओपन इंटरेस्ट भी देख रहा हूँ, तो वहाँ पर भी थोड़ा ठीक ठाक है। तो यहाँ यहाँ से देखो मार्केट जाएगी तो सही ऊपर, लेकिन इसको ना थोड़ी सी यहाँ पर कुछ करके दिखाना होगा। करके क्या दिखाना होगा, जैसे कि लाइक कि यहाँ पर ये या तो नीचे यहाँ पर आए, रिटेस्ट करे, फिर ऊपर जाए, है ना, क्योंकि ये लेवल रेसिस्टेंस का काम कर रहा है मार्केट के लिए, ठीक है ना। जाएगी तो सही ऊपर, लेकिन ये रिटेस्ट करके यहाँ पर कोई कैंडल बन जाएगी ना, यहाँ पर यहाँ पर कोई कैंडल बन जाए, बुलिश, कोई पिन बार, कोई हैमर, कैसे भी कैंडल बन जाए, मैं यहाँ से बाय कर लूँगा। और फिर अपना टारगेट होगा, कितने का टारगेट अपना, पाँच सौ का, क्योंकि पाँच के से trading कर रहे हैं तो दस परसेंट बहुत है। लेकिन हाँ, इससे फालतू अगर देगी मार्केट तो ले लेंगे, और ज़्यादा से ज़्यादा अपना लॉस तीन सौ का, सिर्फ और सिर्फ तीन सौ का, ठीक है ना, इससे ज़्यादा लॉस हम नहीं लेंगे, ठीक है ना। तो काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने को आपको मिलेगी, ट्रेड बनते ही मैं आपको बताऊंगा, और देखो लाइव दिखाऊंगा, अच्छे तरीके से दिखाऊंगा मैं आपको कि ट्रेड कब बनेगी, कैसे आपको कंफर्मेशन मिलेगी। अभी कंफर्मेशन बिल्कुल नहीं है, देखो अभी कंफर्मेशन ओनली आपको यहाँ पर है चालीस परसेंट, चालीस परसेंट कन्फर्मेशन अभी मुझे है, ठीक है ना, चालीस परसेंट। अब मुझे यहाँ पर जो है अस्सी परसेंट कन्फर्मेशन तब होगी जब ये यहाँ से या तो देखो ये यहाँ से या तो इस तरीके से इसको टेस्ट करे, मतलब किसको, इस लेवल को टेस्ट करे, उसके बाद ये ऊपर जाए, या फिर ये काम और कर सकती है, ये इस लेवल के ऊपर जाए, ऊपर जाने के बाद ऊपर जाने के बाद प्रॉपर ऊपर नहीं जाए, ये नीचे आए, इसको टेस्ट करे लेवल को, सपोर्ट को, और फिर ऊपर जाए। तो ये जो एन पैटर्न बनेगा ना यहाँ पर, तो यहाँ पर एंट्री बनेगी अपनी। जो रिस्की ट्रेडर है वो यहाँ से ले सकते हैं, जो भाई साहब सेफ ट्रेडर है वो यहाँ से ले सकते हैं, इस स्विंग को ऊपर की तरफ ब्रेक करने के बाद तो अपनी ट्रेड यहाँ पर ही बन जाएगी, क्योंकि काफ़ी यार पॉइंट मिल रहे हैं कि मार्केट अप ट्रेंड में है तो जाने के चांसेस ऊपर की तरफ है, तो इसलिए मैं ये कह रहा हूँ, ठीक है ना। तो जाने देते हैं, अभी मार्केट को सस्टेंस करने देते हैं, एंड फिर मैं आपको बताता हूँ कि कैसे अपनी ट्रेड बनेगी, और मैंने आपको बता भी दिया है, ठीक है ना। तो अभी देखो यहाँ पर देखो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में मैं आपको क्या दिखा रहा हूँ कि पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में मार्केट ऊपर गई, और ऊपर जाने के बाद ये एक रेड कैंडल बनाई। रेड कैंडल बनाने के बाद यहाँ पर ये जो सेकंड कैंडल बन रही है ना, ये बिल्कुल इसके साथ में बना दी है, साथ में। तो यहाँ पर अपनी एक कॉल में एंट्री हो जाती है, तो मैं आपको एक कॉल में एंट्री लेकर दिखाता हूँ, ठीक है ना। क्यों क्यों क्योंकि मैं आपको बता देता हूँ, कंफर्मेशन मुझे मिल गई है। तो यहाँ पर अपनी एक कॉल में एंट्री हो जाती है, एक लोट से हम trading करने वाले हैं। यहाँ पर मैंने एक लोट ये बाय कर दिया है। तो अपना ऑर्डर यहाँ पर कंफर्म ये हो चुका है, अपना ऑर्डर यहाँ पर लग चुका है। क्यों कंफर्मेशन मिली है वो मैं आपको बताऊंगा लास्ट में, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। वो डिप वगैरह जो रिटेस्ट वगैरह था वो कर लिया है। और अभी एक मिनट रुकना, पोजीशन पर लेके चलता हूँ। यहाँ पर अभी पोजीशन डिटेल्स आप देख सकते हैं जो भी है। इसको एक मिनट को मैं थोड़ा सा, हाँ अब थोड़ा सा सही लगेगा आपको। यहाँ पर पोजीशन डिटेल्स आप देख सकते हो। ज़्यादा से ज़्यादा लॉस जो हम लेने वाले हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा तीन सौ का है एंड कम से कम दो सौ का है, ठीक है ना। सो ट्रेड अभी चल रही है, आप देख सकते हो। यहाँ पर मुझे कंफर्मेशन पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में मिली है। अब पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में तो मुझे कंफर्मेशन नहीं मिली है, लेकिन पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में मुझे कंफर्मेशन मिली है। कैसे मिली है देखो, अभी जो आप ये मार्केट देख रहे हो फर्स्ट कैंडल मार्केट ने बनाई। अभी तो मार्केट ने फर्स्ट कैंडल की हाई को भी ऊपर की तरफ ब्रेक नहीं किया है, उससे पहले ही मुझे कंफर्मेशन यहाँ पर मिल चुकी है। कैसे मिली है देखो, मार्केट ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद मार्केट यहाँ पर सस्टेंस कर रहा है। देखो सेकंड ग्रीन कैंडल को देखिएगा, उसके बाद थर्ड जो रेड कैंडल बनाई है ना मार्केट ने, वो इस तरीके से बनाई है कि यहाँ से इस लेवल को टेस्ट किया है। टेस्ट करने के बाद अगर ये इसको नीचे जाना ही होता तो जो ये फोर कैंडल बनी है ना, फोर ये वाली फोर कैंडल, तो ये इस रेड कैंडल के नीचे क्लोजिंग करती। लेकिन जब इसको जाना ही नहीं है ऊपर, सॉरी नीचे, तो ये नीचे क्यों बनाएगी? सीधी सिंपल सी बात है। देखो ज़्यादा इसमें कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है। अगर मार्केट को नीचे जाना ही था तो इस रेड कैंडल के बाद जो कैंडल बनी है ना वो भी रेड बननी ही थी, तो मार्केट यहाँ पर नीचे जाती ही जाती। लेकिन ये चांसेस नहीं है। क्यों? क्योंकि ये वाली जो कैंडल बनी है ना, ये बिल्कुल आ, मैं जैसा बोल रहा था कि इसको रिटेस्ट करने दीजिएगा, रिटेस्ट करने के बाद ये ऊपर निकलेगी तभी हम करेंगे। तो भाई पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में तो अभी इसने कुछ नहीं किया है, लेकिन पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में इसने एक बढ़िया सा स्विंग यहाँ पर बना दिया है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, बना दिया है ना। तो इसी कारण से यहाँ पर अपनी ट्रेड बन जाती है और इस ट्रेड में अपना जो ही प्रॉफिट आप देख सकते हो। भाई साहब देखो पाँच सौ रुपये का अपना टारगेट रहता है, अगर इसमें हो जाएगा तो अपना एग्जिट वगैरह करके अपने जो भी है अपना काम करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर दिक्कत, यहाँ पर दिक्कत दे सकती है मार्केट को। क्यों दिक्कत दे सकती है? क्योंकि यहाँ पर एक साइकोलॉजी नंबर है पाँच सौ का, इसलिए यहाँ पर थोड़ा बहुत दिक्कत दे सकती है। लेकिन हाँ, कोशिश कर रही है मार्केट। मैं यहाँ से एग्जिट करने की कोशिश करता हूँ क्योंकि अपना टारगेट देखो 500 का ही रहता है। सो एक ट्रेड में अगर अपना टारगेट कंप्लीट हो जाता है तो बड़ी अच्छी बात है ये। तो यहाँ पर अभी अपना टारगेट कंप्लीट हो चुका है और मैं इसको एग्जिट कर देता हूँ। फिर मैं आपको अच्छे तरीके से लॉजिक समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है ना। यहाँ पर मैं इसको एग्जिट कर देता हूँ। तो यहाँ पर अपने फर्स्ट ट्रेड में ही अपना टारगेट कंप्लीट हो चुका है। एंड जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि काफ़ी ज़्यादा पॉइंट मिल रहे हैं कि मार्केट के आज जो भी है पॉजिटिव रहने के चांसेस हैं और मार्केट अप ट्रेंड में भी है। और मैंने एक चीज़ आपको बताई भी थी कि भाई साहब यहाँ से स्विंग बनना चाहिए। तो देखो अब मैंने आप, मैं आपसे क्यों बोलता हूँ कि आप 15 मिनट का चार्ट ओपन करके रखें और 5 मिनट का टाइम फ्रेम भी आपको ओपन करके रखें, दोनों टाइम फ्रेम आप ओपन करके रखें। क्यों? क्योंकि अभी आपने देख लिया होगा, इसलिए मैं बोलता हूँ, क्योंकि 15 मिनट के टाइम फ्रेम में हमें कंफर्मेशन तो मिली ही नहीं है। कहाँ कंफर्मेशन मिली? मुझे तो मिली नहीं है। कैसे मिली है? कोई कैंडल बनी है? नहीं बनी। कोई बुलिश कैंडल बनी है? नहीं बनी। जो मेरी है, जो मतलब कहने का मतलब कोई पिन बार, कोई हैमर, कोई पैटर्न बनाओ, ये तो सीधी सीधी खड़ी खड़ी जा रही है, तो यहाँ पर हम कैसे ट्रेड ले सकते हैं? लेकिन हाँ, यहाँ पर बन रहा है भाई साहब सिस्टम। यहाँ पर सिस्टम कैसे बन रहा है देखो, फिर से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, थोड़ा सा ध्यान से देखना, ठीक है ना। काफ़ी माइंड में अगर सबसे बड़ी बात ये होती है कि आपको रिलैक्स होना पड़ेगा और देखना पड़ेगा। देखो सारी चीज़ें मिल जाती है, तो अगर ये कैंडल भी मिल जाती है तो ट्रेड हम ले सकते हैं। देखो सारी चीज़ कैसे मिली है मैं आपको बताता हूँ, बड़े ध्यान से फोकस के साथ देखना। देखो कैंडल बनी फर्स्ट, समझ गए, ज़्यादा बड़ी ज़्यादा सोच सोचना ना, देखो थोड़ा सा दिमाग लगाओ। देखो फर्स्ट कैंडल बनी, देखो <laughs> यार अब मैं आपको देखो एक बात, एक, एक चीज़ और दिखा देता हूँ। देखो अरे यार इसमें छोड़ो, इसमें आओ आप <laughs> मैं मुझे कंफ्यूज और कर दोगे आप <laughs> कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको बताता हूँ। देखो ध्यान से देखना। देखो हम्म यहाँ से मार्केट कितने दिन साइडवेज थी? टोटली साइडवेज थी मार्केट, ठीक है, मान लिया भाई साइडवेज थी मार्केट। मार्केट ने नीचे की तरफ ब्रेक डाउन दिया, ठीक है। मार्केट नीचे कैसे आ रही थी? स्विंग बना बना कर, मतलब मार्केट नीचे की तरफ स्विंग बना बना कर आ रही थी। देखो ध्यान से देखो, गौर से देखो, मार्केट जो मार्केट का जो अब से पहले दो दिन से पहले जो ट्रेंड था वो डाउन ट्रेंड था। देखो डाउन ट्रेंड था ना, ये इस ईएमए को टच करके 50 दिन के ईएमए को टच करके हर बार नीचे की तरफ आ रही थी, लेकिन यहाँ से चेंज हो गया, रिवर्सल हो गया मार्केट। यहाँ से बिल्कुल मार्केट का जो ट्रेंड डाउन ट्रेंड था वो अप ट्रेंड में कन्वर्ट हो चुका है। क्यों? क्योंकि मार्केट यहीं से मार्केट में एक हमें बाइंग देखने को मिली है और यहीं से मार्केट ने 50 दिन के मूविंग एवरेज को ऊपर की तरफ ब्रेक भी कर दिया है। तो जैसे ही ब्रेक किया और यहाँ से इसको मूविंग एवरेज को टेस्ट किया और ऊपर की तरफ ये चली गई। और देखो एक दिन पहले मार्केट ने पॉजिटिव क्लोजिंग हमें दी थी, पॉजिटिव। देखो अप ट्रेंड था एक point market, second positive closing थी दो पॉइंट, ईएमए के ऊपर है मार्केट तीन पॉइंट, ईएमए के अगर ऊपर है 50 दिन के ईएमए के ऊपर है मार्केट तो अप ट्रेंड है तीन पॉइंट। एंड और क्या रह गया भाई, कैंडल बन गई एक, देखो ये कंफर्मेशन कैंडल मिल, हमें मिल गई।
ये कंफर्मेशन कैंडल हमें मिल गई, कौन सी? ये कैंडल एक तरीके से पिन बार है और हैमर भी है, कुछ भी सोच लो, लेकिन हमें ये कैंडल यही बता रही है कि मार्केट ऊपर जाएगी। तो कैंडल भी मिल गई फोर पॉइंट। सेकंड एक और फाइव कि इसने स्विंग भी बनाया है। देखो मैं आपसे क्या बता रहा हूँ कि फर्स्ट कैंडल बनी, मतलब मार्केट में बायर आए, वो मार्केट को ऊपर लेके गई, यहीं मार्केट फ्लैट ओपन हो, ये मतलब थोड़ी बहुत गैप अप चलो मान लेते हैं, ठीक है ना। उसके बाद मार्केट इस फर्स्ट कैंडल की हाई को ऊपर की तरफ ब्रेक नहीं कर पाई, ठीक है, मान लिया, और यहाँ से मार्केट में इतनी यहाँ पर कैंडल की क्लोजिंग करा दी। अब उसके बाद सेलिंग आती है थोड़ी सी, देखो यहाँ पर सेलर नहीं है, ध्यान से देखो यहाँ पर सेलर नहीं है, क्योंकि सेलर अगर होते ना तो मार्केट नीचे आती अच्छे तरीके से। यहाँ पर जो ये कैंडल बनी है ना रेड वाली, ये सेलर की कैंडल नहीं है। बेसिकली यहाँ पर जो गैप अप मार्केट ओपन हुई है ना, जो यहाँ पर मार्केट यहाँ तक गई है, जिन्होंने बीटीएसटी trading की थी, जिन्होंने कल शुक्रवार को बाइंग की थी, उन, उनका यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग है, उनकी यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग है। सो इसी कारण से एक छोटी सी रेड कैंडल बनी है। यहाँ पर मुझे कोई सेलर नज़र नहीं आ रहा है कि सेलर अभी है मार्केट में, नहीं, क्योंकि मार्केट अप ट्रेंड हो चुका है। सो अप ट्रेंड में सेलर नहीं बायर इन्वॉल्व रहते हैं, ध्यान देना। अगर डाउन ट्रेंड है मार्केट तो डाउन ट्रेंड में आप खुद ही देख लीजिएगा कि डाउन ट्रेंड में जब भी कोई कैंडल बनती है तो रेड कैंडल ज़्यादा बड़ी बनती है, मतलब कि डाउन ट्रेंड है मतलब कि सेलर इन्वॉल्व है मार्केट में। अब जब ये अप ट्रेंड है ना तो सेलर इन्वॉल्व नहीं है, बायर इन्वॉल्व मतलब मार्केट के अंदर है, तो वो मार्केट को ऊपर ले जाने की कोशिश करेंगे। और सेलर इतने बेवकूफ़ नहीं है कि वो अप ट्रेंड मार्केट में सेलिंग की पोजीशन बनाए, ठीक है, ध्यान से देखना, वो इतना ज़्यादा सेल नहीं करेंगे क्योंकि उनको पता है कि अप ट्रेंड है, अप ट्रेंड में भला सेलिंग कैसे हो सकती है, तो वो बाइंग पर फोकस देंगे। जो सेलर है ना वो बायर भी बन सकते हैं, ऐसा नहीं है कि वो सेलर है तो वो सेलर ही रहेंगे, ये ऐसा आप मत सोचना। उनको जैसा लगेगा वो वैसा करेंगे। अगर उनको बाइंग दिखेगी तो वो बाइंग करेंगे, अगर वो सेलर सेलिंग दिखेगी तो वो सेलिंग करेंगे, वो ट्रेंड के हिस्सा, हिसाब से करेंगे। अभी देखो हमने जो सेलिंग प्राइस है ना वो 140 का, हमने इसको 140 में सेल किया है और इसका भी एलटीपी एक सौ उनतालीस चल रहा है, जबकि मार्केट इससे इतनी ऊपर चली गई। नहीं नहीं ठीक है भाई सब, कैंडल यहीं तक गई थी तो हमने यहीं पर सही सेल कर दिया था, कोई दिक्कत नहीं है। तो अपना काम हो चुका है और मैंने लॉजिक बता दिया है। अगर मार्केट को जाना ही था ना नीचे, तो जो ये रेड कैंडल थी ना, इस रेड कैंडल के नीचे एक रेड कैंडल की क्लोजिंग होनी चाहिए थी, तब मैं मानता कि मार्केट नीचे जाता। और फिर भी अगर उस रेड कैंडल के साथ में कोई पॉजिटिव कैंडल बन जाती तो सिंपल सी बात है कि मार्केट ऊपर जाएगा ही जाएगा। तीन चार हिंट मिल गए ना आपको, पांच हिंट मिल गए, तो क्यों डरना है बताइएगा। अच्छा सा स्टॉप लॉस लगाकर ख़त्म कहानी। लेकिन फिर भी थोड़ा सा डरना पड़ता है। लेकिन हाँ देखो, अगर आपके अंदर भय रहेगा ना, भय मतलब कि डर, तो फिर आप अच्छे तरीके से ट्रेड नहीं कर पाओगे, फोकस आपका नहीं रहेगा एंड कॉन्फिडेंस नहीं रहेगा आपका। सो यही चीज़ें देखकर हम ट्रेड करते हैं, यही चीज़ें आपको देखनी है। लाइव ट्रेड के चक्कर में मत पड़ो यार, क्यों पड़ते हो? मैं बोल रहा हूँ लाइव ट्रेड के चक्कर में ओनली क्या होगा भाई साहब, कुछ नहीं होगा। समझने समझने की कोशिश करिएगा। सो अभी मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने इन्वेस्टमेंट कितनी की है इसमें, क्योंकि जानना ज़रूरी है आपके लिए। टोटल इन्वेस्टमेंट यहाँ पर उनतीस सौ छियासठ रुपये है एंड मैंने इसको बाय किया था नौ पैंतीस पर, सेल कर दिया नौ अड़तीस पर, मतलब तीन मिनट का अपना काम है और हो चुका है। लिख लेता हूँ। सो, अभी मैंने यहाँ पर लिख लिया है उनतीस तारीख सातवां महीना दो हज़ार चौबीस, पाँच सौ बयालीस रुपये का यहाँ पर प्रॉफिट है, क्योंकि भाई इतना ही रहता है, पाँच के की trading से इतना लोगे ना तो अच्छा रहेगा, ठीक है ना। यहाँ पर लॉस नहीं है, जो भी ये चार्जेस वगैरह है वो लास्ट में कैलकुलेट करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ ये आपको सिखाना है किस तरीके से ट्रेड लेते हैं, किस तरह से trading करते हैं, किस माइंडसेट से करते हैं। मैं आपको हर बार बताने की कोशिश करता हूं, लेकिन आपका माइंडसेट यार चेंज होना, देखो माइंडसेट आपको चेंज करना पड़ेगा, माइंडसेट का ही खेल है सारा। अगर आपका माइंडसेट ना आ, कैसा, अगर आपका माइंडसेट ना लाइव ट्रेड में ट्रेड लेना है ना, लाइव ट्रेड किसी की trading मतलब लाइव आपको देखना है और वहाँ से आपको ट्रेड लेना है कि आपको कोई बता दे कि ये खरीद ले, ये बाय कर ले, अब खरीद ले, अब बाय कर ले, तो वो आपका माइंडसेट ना बहुत बेकार है। मैं बोलता हूँ कभी भी आप Stock market से अगर पैसा कमा भी लोगे ना तो आपका नहीं है, वो आपको उसको गवा दोगे कभी ना कभी। लेकिन अगर आप सीख लेते हो Stock market को तो शायद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो इसलिए खुद सीखिएगा, खुद आगे बढ़िएगा एंड कोशिश करिएगा। लाइव ट्रेड अगर आप लेते हो तो उस बंद किसी के भी आप लाइव ट्रेड में जाते हो तो उस बंदे से पूछिएगा इसका लॉजिक क्या है कि भाई तूने कैसे बताया कि मार्केट ऊपर जाएगा या फिर अब मार्केट ऊपर जाएगा, ऐसे क्वेश्चन करिएगा। अगर वो बता रहा है ना कि अब ट्रेड ले लो, इतना टारगेट है भाई साहब, अब बाय कर लो, भाई मत करो। मैं बोलता हूँ मत करो, फिर एक लत लग जाएगी आपको कि भाई साहब बस हमें कोई ट्रेड दे दे और बस हम प्रॉफिट कर ले, उसमें कोई फ़ायदा नहीं है, थोड़े दिन का फ़ायदा है फिर लॉस हो जाएगा आपका। मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, उस बंदे से ये क्वेश्चन करिएगा कि भाई आपने ये कैसे बताया, हमें भी ये सिखाइएगा अगर आप किसी की लाइव ज्वाइन करते हैं, ठीक है ना। सो प्लीज़ सोचिएगा, इस बात पर फोकस करिएगा अगर आपको आगे बढ़ना है। सो, बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए थी, कोई रिकमेंडेशन नहीं है। सो, जय श्री कृष्णा सभी को, bye bye, tata, see you.